वेल्कम टो फिंचर यादोसे चैनल में आपका स्वागता है दोस्तों आप भाईयों को काफी श्कायत रहती थी कि मैं अपोर्टेट मशीने बगारा दिखाता हूँ दोस्तों आज मैं आपको इंडियन मशीन दिखा रहा हूँ चलो अब हम टूर करते हैं पंजाब मशीन टू नहीं है तो वीडियो के अंदर ये भी मैंने बता रहा है प्रैज कितना है इसकी मोटर कितने होस्पावर की है तो दोस्तों वीडियो आप पूरी देखो के तभी आपके इन चीजों का पता लगेगा अगर किसी भाई ने मुझसे कॉंटेक्ट करना है तो सामने स्क्रीन पर हेलो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए लेकी आएं एक नई मशीन जिसमें आपको दिखाते हैं प्लैनर प्लस साथ में चेंड की अटेच्मेंट है अभी इसकी आपको पूरी वर्किंग वीडियो भी दिखाएंगे कैसे ये वर्किंग है और इसकी स्पैसिफिकेशन क्या है इससे पहले जो हम आपके लिए वीडियो लेकी आए थे उसमें क्या था कि प्लैनर के साथ चेंड की अटेच्मेंट और बैंड्सा की अटेच्मेंट थी अभी लेकिन हम जो आपके लिए मशीन लेकी आए हैं इसमें बैंड्सा की अटेच्मेंट नहीं है यूंकि ज्यादा गातर लकड का जो कटिंग का काम होता है वह बढ़ा होता है तो इसमें अकेली चैन चेंचिए ट्वाइचमेन्ट है आपने चोटी मोटी कटिंग के लिए आप इसमें 12 तक का कटर लगा सकते हूँ अब को इसकी वर्किंग दिखाते हैं कैसे किया वर्किंग है कि आपको अबने दिश्च पर टेस्ट पिरेंज हों यह 13 इंच का प्लैनर है इसका जो प्लैनर है 57 इंच नंपा है और 13 इंच पूरा चोडा है यह इसकी थिकनस है सर प्लैनर की इसमें क्या है कि आप 13 इंच पूरा चौड़ा लक्र निकलेगा इसकी गेज में और 9 प्लस खड़ी लक्र निकल सकती है नो इंच से थोड़ा ज्यादा आप इसमें खड़ी लक्र निकल सकते हो थिकनस में से आप एक टाइम में दो मशीनें यूज़ कर सकते हो चेन और प्लैनर इसमें इस साइड भी कटर डाल के यूज़ कर सकते हो यह इसका टेवल को उपर नीचे करने के लिए यह वील है आप इसको उपर नीचे करो अपनी अड्यस्टमेंट के इसाफ से यह इसको आगे पीछे करने का जो टेवल है टेवल को वील है यह साइड को करने का ठीक है इस में आप इस साइड भी कटर लगा सकते हो और इस साइड भी आप कटर लगवा सकते हो मतलब कटर से काम ले सकते हो इस साइड किसी का अगर किसी कस्टमर का वाई का मतलब मान के चलो कि एक ही कटर का काम है मतलब उनका कटिंग का ज्यादा काम नहीं है तो आप यह कटर निकलव से आप कर्टिंग का काम ले सकते हूं यह साइड के कटर का है अगर आपको इसका yooze नहीं तो आप इससे पुली को ऊपर उठा सकते हो यह इसका लॉक है है इसके आप ऊपर उठा लो और कढर रूख जाएगा अगर आपको जूरूरत है आप इसके अनल को नीचे कर तो कड़र चल जाएगा यह इसमें डबल कटर आप चला सकते हूं इस म मशीन में भी आप उसी तरह से काउर नर बिट या इसम वाला बिट आप लगाके काम कर सकते और वहीं आज हमने लगाया है यह काउर नर स्कारनर बिट जो चुकाड़ अगा और आगा अगा आजाता है वह आप अपने डिजाइन का कोई भी बिट हमसे बनवा सकते हो यह डाइमन में कोई भी साइज का कोई भी डिजाइन का बिट अभी आपको इसकी में वर्किंग दिखाता हूँ यह कॉर्णर बिट की कॉर्णर यह कॉर्णर बिट है धर अब देखो यह अभी हमने कॉर्णर बिट का मारा है अब कोई भी डिजाइन का बिट कितने भी साइज का बिट आप इसमें लगा के चला सकते हूँ इसमें देखो सरी यह आपको पताम बाला देंगे इसमें आप डिजाइन का ब्लेड ब्लेड भी लगा के चला सकते हो किसी साइज का आप ब्लेड बनवाओ किसी भी डिजाइन का कि इसमें इस तरह का पताम में ड्जाइन डालके ब्लेड भी लगाके कोई भी डिजाइन का चला सकते हो आपको इसकी भी वरकिंग दिखा रहे हैं आप है कि आप इसमें यह डिजाइन का ब्लेड लगा के दोनों तरफ एक एक ब्लेड लगा के आप इसमें भी यह निकाल सकते हो यह अभी आप आप आपको चेन की वर्किंग दिखाते हैं एक ही टाइम में ये दोनों मशीने वर्किंग कर सकती है इसमें आप 3HP का मोटर सिंगल फेस अपने किनेक्शन से हिसाब से 3 फेस सिंगल फेस भी लगा सकते हो जो आपको चाहिए इसकी जो चेन की कैपस्टी है वह आप डाई इसमें मैक्सिमम चेंच तक को नीचे को सुराख डाल सकते हो वह आपको दिखा रहे हैं हम इसकी वर्किंग इसकी अभी बैल्टें लगा लिए हमने ये सब कुछ कवर होगा सेफ्टी के लिए आपको दिखाने के लिए हमने अभी इसको ओपन रखा हुआ है लेकिन आपको ये पूरा सेफ्टी होगी कवर पूरा होगा आपको ये चेन की वर्किंग है ये इसका जो वील है वो इससे आप आगे पीछे उससे साइड को और इससे आप ये लॉक है जाहां जिस साइट के उपर आपने लकड को बांद के अपना तुराख कर लाए है ये इसमेंड की चे आपको मशीन के साथ मिलेगी आपको दिखाते हैं इसकी ये देखो आप पूरा जिरो जिरो सुराख होगा हमारी मशीन की सबसे बड़ी खासियत है कि हमारी मशीन फिलकुल भी वाइबरेट नहीं करती ये अभी फिलहाल मशीन चल रही है आप देख सकते हो पानी फिलकुल को इसकी नहीं हिल रहा है थे अभी आपको आपको इसकी सबस्ते फिलता नहीं हिल रहे है अगल में फानी वाले पिलकुल नहीं करेंगा थे तक से बड़ी मारी में इसकी खासियत है एबी त्यूटी मशीन कर सकते हैं दन्य वासर आपने हमारी वीडियो को देखने के लिए इससे पहले जो हमने वीडियो वगारा बेज बनाई है है उसका भी हमें काफी बड़िया रिस्पांस मिला है आपको इस मशीन की किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए या बुकिंग के लिए आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हो हमारा फोन नमबर है देखने के लिए या उसकी वर्किंग देखने के लिए आप हमारे अड्रेस के उपर आ सकते हो मारा अड्रेस है पंजाब मशीन टूल डिस्टिक फतेगार साहिब स्टेट पंजाब और सीटी का नाम है सरंद थैंक यू सो मच गाइज दोस्तों आपको वीडियो कैसे लगी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना साथ में बैल आइकन का बटन दबाने का बटन दबादेना ज अजाल था दोस्तों कटना साथ दोस्तों आदेट आपको टना साथ चैनल के बाइकन का बटना जया है अजेशी ओेंस बावार एका का अच्छी आपको टूल सबने के लिए झाल का का, रवाब पको झाल झाल झाल